हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो मा यूट्यूब चैनल बी ले बी लाइक आलिया आप सब बहुत अच्छे होंगे तो फ्रेंड्स आज मैं आपको बताऊंगी मुल्तानी मिट्टी नीबू और गुलाब चल से बने फेस्पेक के बारे में और उसके तरीके के बारे में तो च हमें नीज होती है मुल्तानी मिट्टी की, लैमन की, नीबू की और रोस वाटर की इन तीन चीदों से मिलकर हमारा फेस्पेक रेडी होता है तो चलिए फ्रेंड्स मैं इसको आपको बना कर दिखाती हूं इसको हम कैसे बनाते हैं सबसे पहले हम देंगे मुल्तानी मिट्टी वन टेबल स्पून मुल्तानी मिट्टी एं फ़ टेबल स्पून और मुल्तानी मिट्टी उसके बाद फ्रेंड्स हम इसमें एड करेंगे फ़ लैमन जूस देखे फ्रेंड्स इसमें मैं एक वन टेबल स्पून प्रेमन जूस एड कर रही हूं इसके बाद हम इसमें एड करेंगे रोज वाटर तू टेबल स्पून रोज वाटर अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे थोड़ा सा हम इसमें वाटर एट करेंगे जिससे यह अच्छा सा पेस्ट बन जाए अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे प्रेंट्स यह पेस्ट पैक आपकी सक्ट के लिए बहुत जादा पैनिफीशियल है इसके सक्ट सक्ट हो जाएगी प्लस क्लोईंग हो जाएगी और आपकी सक्ट बहुत जादा ब्राइट इ brightness हो जाएगी मुल्दाने मिट्टी के कोई भी side effects नहीं होते हैं या आपके skin के लिए काफी फायदे मन्द होती है तो friends देखिए ये paste बनकर ready हो चुका है इसको मैंने अच्छे से mix कर लिया है अब इसको हमें अपने face पर apply करना है देखिए friends ये paste बनकर ready हो चुका है अब हम इसको अपने face पर apply करेंगे चलिए मैं आप इसको apply करके रिखाते हैं अपने hand पर इसको हमें इस तरह से अपने face पर apply करना है देखिए friends इसको मैंने apply कर लिया है इसको apply करने के बाद जब ये dry हो जाए 10 minutes के बाद इसको हम ठंदे पानी से हमें wash कर लेना है देखिए friends ये almost dry हो चुका है अब हमें इसको ठंदे पानी से wash कर लेना है देखिए friends इसको मैंने wash कर लिया है ये wash करने के बाद ये कुछ ऐसा दिखह रहा है कितन आ गलो कर रहा है देखिए आप डिफ्रेंस देख सकते हैं देखिए friends ये वालवा इंदे इतना glow कर रहा है प्राइटन लग रहा है और इस hand पर मैंने apply किया था तो आप तोनों में सिर्ट डोनों का डिफरंस देख सकते हैं instant result है आपके सामने तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आएए तो हमारी वीडियो को like करें comments करें और अपने फ्रेंड्स के साथ share करें और हमारी चनल को subscribe करना ना भूले और साथी साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें थांक यू